कनाडा ने भारत के हाई कमिश्नर रहे संजय वर्मा ने जस्टिन ट्रूडो सरकार पर खालिस्तानियों को पनाह देने का आरोप लगाया है। वर्मा ने भारत लौटने से ठीक पहले रविवार को कनाडाई एक न्यूज चैनल को एक इंटरव्यू दिया था, जिसमें उन्होंने कहा कि कनाडाई खुफिया एजेंसी CSIS खालिस्तानी कट्टरपंथी और आतंकवादियों को बढ़ावा दे रही है, खालिस्तानी समर्थकों को बढ़ावा दिया जा रहा है। हाई कमिश्नर वर्मा ने कहा है कि कनाडा में रहने वाले खालिस्तानी आतंकी भारत नहीं बल्कि कनाडा के नागरिक हैं। ये लोग कनाडा की जमीन से भारत के खिलाफ काम कर रहे हैं। हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि कनाडा सरकार ऐसे लोगों के साथ काम नहीं करे। ये भारत की संप्रभुता और अखंडता को चुनौती दे रहे हैं। हाई कमिश्नर ने यह भी कहा कि अगर कनाडाई नेताओं को लगता है कि हमें पता ही नहीं है कि हमारे दुश्मन वहां क्या कर रहे हैं, तो मुझे खेद है कि वे इतने नौसिखिए तो नहीं है। शायद उन्हें पता नहीं है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध क्या होते हैं। अब वे दिन चले गए जब कुछ विकसित देश जो है विकासशील देश को कहते थे कि आपको ये करना होगा और वो वैसा ही करते भी थे। अब हालात बदल चुके हैं, टाइम कुछ और है। हमारे यहाँ कानून का शासन चलता है। कनाडा खुद भी कानून का राज होने का दावा करता है, तो आरोप लगाने से पहले हमें सबूत दे दे।